एक मेहतोपूर्ण सवाल जो इस देश के हर नागरिक पर जिसका प्रभाव पड़ता है कि सरकार में नीती निर्धारन करता कौन है? Who drives policy in the Modi government? अगर कोई आप में से investigation करे हर विभाग में हर मंत्राले में कितने consultants हैं और वो consultants किस agency के हैं, किसके आर्थिक interests का प्रतिनिधित्व करते हैं, किसके लिए lobbying कर रहे हैं ये बड़ी रोचक जानकारी तो होगी ही, लेकिन गंभीर भी होगी और चिंता जनक भी होगी अभी हाल ही में fortified rice चावल को उसके अंदर एक प्रक्रिया करके iron डाल देते हैं तो जिनको iron deficiency होती है, उनको वो fortified rice खिलाएंगे, ऐसा प्रधान मंत्री ने लाल किले पर खड़े होकर घोशना कर दी 15 अगस्त 2021 को, कि साब अब जो है, सरकार mandatory कर देगी जितनी सरकारी schemes में अन बढ़ता है, चावल बढ़ता है, वो fortified rice होगा और शुरू हो गया, दूसरे ही दिन प्रधान मंत्री जी देश के राजा बोलें, तो सब ने शुरू कर दिया जवान का नुकसान करते रहो, किसान का नुकसान करते रहो, विज्यान का भी नुकसान देखो कैसे करते हैं, विज्यानिकों की नहीं सुनी जाती क्या research हुई है, करोडों भारतियों को, आप जबरदस्ती fortified rice खिला रहे हो, बिना ये जाने, कि वो fortified rice, उनके स्वास्थ के लिए हानिकारक तो नहीं है without bothering to find out through experts, through scientists whether the fortified rice that you are forcing people to eat whether it will be harmful for them कुछ साल पहले, कुछ दशक पहले नमक को fortify किया था iodine, नमक में मिला कर लोगों को दिया गया था क्योंकि goiter नाम की एक बिमारी बहुत ज़्यादा प्रचलित थी उस वक्त तो iodine की एक विशेष्टा होती है कि वो toilet के जरीए निकल जाता है अगर आपके शरीर में ज़्यादा मात्रा में हो iron तो कोई 2000 का नोट तो है नहीं कि जब चाहे वो बंद कर दे iron अगर शरीर में ज़्यादा हो गया तो नुकसान देगा लेकिन साहब ने तै कर लिया कि साहब fortified rice अब इस देश को खाना है तो देश को खाना पड़ेगा 138 लाख ton fortified rice का बंट चुका है 2021 से लेकर आज 2023 तक already consume किया जा रहा है people are consuming fortified rice 137 लाख ton so far कोई research नहीं कोई consultation नहीं कुछ नहीं अब तो एक ऐसा दौर है कि न नागरिकों से कोई चर्चा होती है नागरिक संगठनों से कोई चर्चा होती है bills consultative committees के पास नहीं भेज़े जाते है निर्ने लेने की जो प्रक्रिया है उसको इतना हलका कर दिया गया है माफ कीजिएगा उसको बेच दिया गया consultants तय करते हैं bureaucrat नहीं तय करता है माफ कीजिएगा अगर आपको लगता है कि कोई IS आपकी नीती बना रहा है आपके देश के लिए तो गलत सोच रहे हैं उस IS पर भी consultant बैठा हुआ है थेकेदार lobbies consultants ये इस देश की नीती तय कर रहे हैं ये तय कर रहे हैं कि fortified rice खाया जाएगा इस देश द्वारा और ये सबसे ज़्यादा 80 करोड लोगों को जो आप अनाज बांट रहे हैं अलग अलग योजनाओं के तहत मिड़े मील में भी यही रॉइस इस्तिमाल होता है जहाँ जहाँ इस्तिमाल होता है कि अंगे अंगे कि अविए कि अविए